हेलो एवरीवन, दोस्तों छत्तीसगढ़ की एक नई वैकेंसीज के साथ मैं फिर से हाजिर हूँ। बता दूँ जो नई वैकेंसीज आई है वो आपके छत्तीसगढ़ के न्यायालय में जो है वैकेंसीज निकाली गई है। रायपुर ज़िले और फ़ैमिली कोर्ट में 5वीं पास से ग्रेजुएट तक के लिए मौका मिला जा मिलेगा। 90 पदों के लिए जो है भर्ती होने वाली है। आपको बता दूँ 31 जनवरी 2022 तक जो है आपकी आवेदन करने की लास्ट डेट है। पूरा इसमें मैं बताने वाला हूँ प्रोसेस आपको कि कैसे इसके लिए आवेदन करना है, इसके लिए जो है शैक्षणिक योग्यता क्या क्या है। तो जानने के लिए पूरा वीडियो जरूर देखिएगा गाइस। और चैनल पर नए होंगे तो छत्तीसगढ़ की भर्ती परीक्षाओं की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। ठीक है, तो बता दूं यहाँ पर आपको मैं कि जो रायपुर में जो जिला और सत्र न्यायालय है वहाँ पर जो है बहुत सारे पद निकाले गए हैं, जिसमें कि टोटल जो है 90 पदों पर जो है भर्ती होनी है। और 90 पदों में बता दूं जो कौन-कौन से पद रहेंगे आपके, उनके बारे में आपको मैं बता देता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले बता देता हूँ कि जो 31 जनवरी है उसमें शाम 5 बजे तक आपको इसके लिए ऑफलाइन आवेदन करना होगा। ठीक है, ऑनलाइन आवेदन आपके स्वीकार नहीं किए जाएंगे। और कैसे करना वो भी बता देता हूँ आपको मैं। ठीक है, सबसे पहले बता देते हैं कि यहाँ पर जो विज्ञापन जारी किया गया है उसमें जो है वो 67 पदों के लिए जो है जिला और सत्र न्यायालय के जो हैं पद हैं, 67 पद हैं। इसमें स्टेनोग्राफर अंग्रेजी के लिए 2 पद हैं, स्टेनोग्राफर हिंदी के लिए 10 पद हैं, सहायक ग्रेड 3 के लिए 50 पद हैं और चपरासी के लिए यहाँ पर 5 पद हैं। इस प्रकार जो जिला और सत्र न्यायालय है यहाँ पर जो है 67 पद जारी किए गए हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर जो है कुटुंब कोर्ट जो फ़ैमिली कोर्ट आता है उसमें जो है 23 पद निकाले गए हैं और इसमें जो 23 पद हैं उसमें जो है हिंदी स्टेनोग्राफर के 5 पद हैं, सहायक ग्रेड 3 के 10 पद हैं, ड्राइवर के 6 पद हैं और आदेशिका वाहक के 2 पद हैं। ठीक है, और ये पद जो है छत्तीसगढ़ निवासियों के लिए ही है, यानी कि इन पदों पर आपको आवेदन करने के लिए छत्तीसगढ़ का निवास प्रमाण पत्र होना जरूरी है। ठीक है, साथ ही साथ इसमें जो अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग जो महिला वाले हैं, भूतपूर्व सैनिक हैं, निःशक्त जन हैं, उनको जैसा उनको स्टेट में आरक्षण मिलता है उस प्रकार का उनको आरक्षण दिया जाएगा। ठीक है, इसके लिए आपको जो है आयु सीमा तय कर दी गई है, यानी कि आपकी जो आयु सीमा है वो 18 से 30 वर्ष होनी चाहिए। ठीक है, मूल निवासियों को यहाँ पर चा-, अधिकतम 40 साल के लिए जो है वो यहाँ पर दिया गया है उम्र में। ठीक है, और कैटेगरी वाइज देखा जाए तो 45 साल तक की जो है मैक्सिमम छूट मिलेगी आपको। आवेदन से पहले रोजगार कार्यालय में आपका जीवन पंजीयन होना चाहिए, यानी कि आपका आवेदन करने से पहले आपको अपना रोजगार कार्यालय में पंजीयन कराना जरूरी है। यदि नहीं किया कराया गया तो करा लेना, उसके बाद आवेदन करिएगा। और अगर आपके पास पंजीयन पहले से है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि जीवित पंजीयन होना चाहिए आपका आवेदन करने के टाइम पे। और कहा गया है कि इसमें चयन से पूर्व एक कौशल परीक्षा ली जाएगी। ठीक है, आपकी जैसे कि जो स्टेनोग्राफर है या फिर सहायक ग्रेड 3 है उसके लिए आपको कंप्यूटर स्किल टेस्ट लिया जाएगा। उसके अलावा चपरासी के पद के लिए कोई भी आपका यहाँ पर स्किल टेस्ट नहीं होने वाला है। ऑफलाइन आवेदन करना कैसे होगा ये बता देता है आपको कि जो रायपुर जिला न्यायालय की वेबसाइट है इस पर आपको जा कर के वहाँ पर आपको आवेदन का प्रारूप दे दिया जाएगा और वहाँ से इसका आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है। ठीक है, इस प्रकार उसको पूरा भर के उसको एक अच्छे से लिफाफे में बंद करके उसमें कौन से पद में पद के लिए आपने आवेदन किया है उस पर उसका नाम लिखना है और उस लिफाफे को आपको जो यहाँ पे जो जिला सत्र न्यायालय है और कुटुंब न्यायालय है उसके कार्यालय में भर्ती के लिए रखे विशेष बॉक्स में वहाँ पर एक बॉक्स बना के रखा जाएगा कि जो भी इसके लिए आवेदन कर रहे हैं वो अपना आवेदन जो है लिफाफे को इस बॉक्स में कलेक्ट कर दें, वहाँ पर आपको जाकर रखना है, ठीक है। और कहा गया है कि किसी भी प्रकार के डाक अथवा दूसरे माध्यम से किए गए आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे, यानी कि आपको उसको डाक के माध्यम से नहीं भेजना है, आपको उनके ऑफिस में जाके उस आवेदन को वहाँ पर दे देना है, ओके। और यहाँ पर जो बात कही गई है कि विशेष योग्यता क्या होनी चाहिए आपके लिए, तो यदि बात करते हैं हम लोग स्टेनोग्राफर हिंदी अंग्रेजी के लिए, तो आपको सामान्य रूप से आपको स्नातक होना चाहिए, जिसमें कि जो अनरिजर्व वाले कैटेगरी का है उनको 45% पाना ज़रूरी है और बाकी कैटेगरी को 40% होना ये आपका ज़रूरी है, यानी कि आपका ग्रेजुएशन होगा रहना चाहिए। साथ ही साथ आपके पास शीघ्र लेखन और मुद्र लेखन बोर्ड में हिंदी और अंग्रेजी इसके लिए भी आप आवेदन कर रहे हैं, उसमें आपके पास शॉर्ट हैंड टाइपिंग परीक्षा का प्रमाण पत्र होना ज़रूरी है। और उसके अलावा आपके पास कंप्यूटर एप्लीकेशन में डिग्री होना चाहिए, डीसीए होना चाहिए और बेसिक नॉलेज होना चाहिए आपके पास एमएस वर्ड और इंटरनेट का। सहायक ग्रेड तीन के लिए बात करें तो ग्रेजुएशन के साथ साथ यहाँ भी आपको शीघ्र लेखन मुद्र लेखन में जो है वो आपको शॉर्ट हैंड और टाइपिंग परीक्षा का प्रमाण पत्र मांगा गया है और सेम वही चीज़ जो डीसीए और जो एमएस वर्ड का ज्ञान आपको होना ज़रूरी है। और जो पियून पद के लिए कहा गया है 5वीं पास होना ज़रूरी है आपको और 8वीं पास, यानी कि कहा गया है कि जो अधिकतम 8वीं पास हैं केवल वही लोग इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इससे जो अधिक पढ़े लिखे व्यक्ति हैं इस पद के लिए आवेदन नहीं कर पाएंगे, यानी कि अगर आपने 10वीं 12वीं पढ़ रखा है तो आप इसके लिए आवेदन नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर साफ रूप से कहा गया है कि इस आवेदन के साथ आपको एक शपथ पत्र देना होगा जिसकी, जिसमें उसकी शैक्षणिक योग्यता 8वीं से अधिक नहीं हो, ठीक है। तो अगर आप 8वीं से अधिक पढ़े हैं तो आप इसके लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं। और उसके अलावा जो वाहन चालक के लिए जो पद निकाले गए उसमें भी 8वीं पास मांगा गया है और जो आपका आदेशिका वाहक है उसमें भी आपका 8वीं पास मांगा गया है। तो ये प्रकार थी। डिस्क्रिप्शन पे आपको उसका डाउनलोड करने का जो है आपका आवेदन पत्र उसका लिंक मैं डाल दूंगा वहाँ पर, तो कुछ टाइम बाद उसको चेक कर लीजिएगा तो आपको वहाँ पे लिंक मिल जाएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। और कुछ जानकारी चाहिए तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, धन्यवाद।